नमस्कार दोस्तों, जनपद बरेली से कीर्ति जी का सवाल है कि सर, शादी के कितने दिन बाद हम तलाक ले सकते हैं? हमारे पति द्वारा धोखाधड़ी करके, फ्रॉड करके, ठगी करके, झूठ बोलकर हमारे साथ शादी कर ली गई और शादी के बाद जब हम अपनी ससुराल पहुंचते हैं तो हमारे साथ मारपीट की जाती है, गाली गलौज किया जाता है, तरह तरह के ताने दिए जाते हैं, हमसे दहेज की मांग की जाती है। ससुराल वालों और रिश्तेदारों के माध्यम से हमें पता चला है कि हमारे पति द्वारा बहुत बड़ा झूठ बोला गया है, हमारे साथ धोखाधड़ी की गई है, फ्रॉड किया गया है। जैसा कि हमारे पति द्वारा शादी के पूर्व कहा गया था कि वह किसी सरकारी विभाग में बहुत अच्छे पद पर कार्यरत हैं, बहुत अच्छी खासी उनके पास सरकारी नौकरी है, वह साधन संपन्न है, उनके पास ढेर सारी प्रॉपर्टी है, उनको किसी भी प्रकार की कमी नहीं है, उनको किसी भी प्रकार का दहेज नहीं चाहिए, वह हमको रानी बनाकर रखेंगे, किसी भी प्रकार की कमी नहीं होने देंगे। इस प्रलोभन में आकर हमने शादी कर ली, लेकिन जब पता चला कि यह सब कुछ झूठ है, झूठ बोलकर फ्रॉड करके हमारे साथ शादी की गई, तो हम अपने आप को ठगासा महसूस कर रहे हैं। अब हम इस विवाह को खंडित करना चाहते हैं, इस विवाह से छुटकारा पाना चाहते हैं, विवाह विच्छेद करना चाहते हैं, तलाक करना चाहते हैं। हमने कई लोगों से मालूम भी किया है तो लोगों का कहना है कि विवाह के एक साल तक आप तलाक नहीं दाखिल कर पाएंगी। सर, क्या यह सही है? और अगर सही है तो क्या हमको एक साल तक ऐसे ही झेलना पड़ेगा? एक साल तक हमको रिश्ते में रहना पड़ेगा और एक साल तक हम अपनी मर्जी से या अपने परिवार वालों की मर्जी से दूसरा विवाह नहीं कर पाएंगे? सर, सुझाव दीजिए। तो कीर्ति जी, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन लोगों ने यह कहा है कि शादी के एक साल तक आप तलाक का मुकदमा दाखिल नहीं कर पाएंगी, उन लोगों ने बिल्कुल सही कहा है। कानून में यह प्रावधान है कि शादी के एक साल तक आप तलाक का मुकदमा दाखिल नहीं कर सकती हैं। लेकिन यहाँ पर सवाल यह उठता है कि क्या एक साल तक आपको ऐसे ही झेलना पड़ेगा? एक साल तक आपको संबंधों में रहना पड़ेगा? एक साल तक आप अपनी या अपने परिवार वालों की मर्जी से दूसरा विवाह नहीं कर पाएंगी? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको बिल्कुल भी घबराने की, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पति द्वारा वास्तव में धोखाधड़ी करके, फ्रॉड करके, ठगी करके, झूठ बोलकर शादी की गई है और आपके साथ लगातार मारपीट की जाती है, गाली गलौज किया जाता है, तरह तरह के ताने दिए जाते हैं, आपका शोषण किया जाता है, आपके साथ घरेलू हिंसा की जाती है, आपसे दहेज की मांग की जाती है, तो आपको एक ऐसा विकल्प बताने वाला हूं जिसको फॉलो कर कर आपको रिलीफ जरूर मिलेगी। कीर्ति जी, आपको सबसे पहले विवाह अधिनियम 1955 की धारा 12 शून्यकर्णी विवाह के तहत अपने विवाह को शून्य घोषित करने के लिए, विवाह को खंडित करने के लिए फैमिली कोर्ट में मुकदमा दायर कर सकती हैं। वहां से आपको रिलीफ जरूर मिलेगी। जैसे ही आप फैमिली कोर्ट में उपस्थित होकर हिंदू विवाह अधिनियम 1955 की धारा 12 शून्यकर्णी विवाह के तहत अपने विवाह को घोषित करने के लिए, विवाह को खंडित करने के लिए एप्लीकेशन मूव करेंगी, मुकदमा दाखिल करेंगी और उसमें पूरा जिक्र आपको करना है, जो कुछ भी आपके साथ बीता है पूरा जिक्र आपको उसमें करना है। उसके बाद जैसे ही आपका मुकदमा एडमिट हो जाता है, कोर्ट में मुकदमा दाखिल हो जाता है, फिर कोर्ट के माध्यम से आपके पति को नोटिस भेजा जाएगा। नोटिस के माध्यम से उनको बुलाया जाएगा। एक बार, दो बार, तीन बार तक उनको बुलाया जाता है। उसके बाद अगर वह नहीं आते हैं तो फिर पेपर में गजट होता है, पेपर में प्रकाशन होता है कि फला फला तारीख को आपकी पेशी लगी है और उस तारीख तक अगर आप आकर अपना पक्ष रखते हैं और अपना कुछ जवाब लगाते हैं तो ठीक है, नहीं तो फिर आपका मुकदमा एक्सपार्टी कर दिया जाएगा, एक पक्षीय आदेश कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से अगर वह तब भी नहीं आते हैं तो आपके पक्ष में एक पक्षीय आदेश कर दिया जाता है और जो कुछ भी आप कहती हैं वह सब कुछ सही मान लिया जाता है और आपका विवाह शून्य घोषित कर दिया जाता है, आपका विवाह खंडित कर दिया जाता है। तो इस तरीके से आप फिर अपनी या फिर अपने परिवार वालों की मर्जी से दूसरा विवाह कर सकती हैं। लेकिन वहीं अगर आपके पति संबंधित न्यायालय में डेट पर, तारीख पर उपस्थित हो जाते हैं और जो भी आप याचिका लगाती हैं, जो मुकदमा दाखिल करती हैं, उसका जवाब लगाते हैं, तो फिर आपको उसके जवाब का जवाब लगाना होता है। तो उसके बाद फिर मामला गुण दोष के आधार पर डिसाइड होता है। फिर साक्ष्य सबूतों, गवाहों और वकील के दलीलों के आधार पर माननीय न्यायालय पत्रावली का अवलोकन करते हैं और उसके बाद गुण दोष के आधार पर डिसाइड होता है। तो अगर आपके साथ वास्तव में घरेलू हिंसा हुई होती है और आपके साथ धोखाधड़ी, ठगी की गई होती है, आपके पति के द्वारा झूठ बोलकर शादी की गई होती है, से फिर आपको रिलीफ मिल जाती है और आपका विवाह फाइनली शून्य घोषित हो जाता है। तो इस तरीके से आपको एक साल तक का इंतजार नहीं करना पड़ता है। तो अगर आपका भी कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। हो सकता है अगला वीडियो आपके सवाल पर हो। तो अगर आप हमारा चैनल प्रदीप लीगल हेल्प पहली बार देख रहे हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारे द्वारा अपलोड किए गए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। यदि कोई मित्र हमसे फ़ोन कॉल के जरिए कानूनी परामर्श लेना चाहता है तो स्क्रीन पर दिख रहे व्हाट्सएप नंबर के माध्यम से हमसे समय ले सकता है। तब तक के लिए देखते रहिए आपका अपना फेवरेट पसंदीदा YouTube channel Pradeep legal help. मैं आपका मित्र प्रदीप गौड़ एडवोकेट, YouTube channel Pradeep legal help से विनम्रता के साथ। धन्यवाद।